नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और गैजेट्स फॉर यू के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन best smartphone की, जो कि आप खरीद सकते हैं पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में। और ये वाला जो वीडियो है ये हमने फरवरी मंथ में नहीं किया था क्योंकि कुछ ज़्यादा चेंज हमको देखने को नहीं मिला था दिसंबर और जनवरी के लिस्ट से, तो वो वीडियो हमने स्किप कर दिया फरवरी मंथ में। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। इनफैक्ट जो रैंकिंग थी वो भी काफ़ी हद तक चेंज हो गई है। तो मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा अगर आप सोच रहे हैं पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे का कोई फ़ोन खरीदने की। तो चलिए, अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो फ़ोन मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं वो लगभग सभी फ़ोन्स मैंने यूज़ किए हुए हैं, एक दिन नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा दिन यूज़ किए हुए हैं और उनके बेसिस के अकॉर्डिंग, मतलब जो एक्सपीरियंस रहा है मेरा, उनके बेसिस पे ही ये रैंकिंग आपको मिलने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगा कि अभी अगर आपसे पूछा जाए कि पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में सबसे अच्छा फ़ोन कौन सा है इस वीडियो को देखने से पहले, तो आपका जवाब क्या होगा वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट कर दीजिएगा क्योंकि काफ़ी सारे लोग आपके कमेंट से ही फीडबैक लेते हैं और फिर अपना प्लान करते हैं किसी फ़ोन को खरीदने का, तो कमेंट कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर सेवन के साथ। और दोस्तों नंबर सेवन पे हमको देखने को मिलता है हमारा इंडियन ब्रांड जो कि है माइक्रोमैक्स, और यहाँ पर हमें देखने को मिलता है Micromax IN Note 1। वैसे दोस्तों कुछ समय पहले ये हमारी लिस्ट में नंबर दो तीन पे भी था, लेकिन आज ये है नंबर सात पे। इसके काफ़ी सारे रीज़न हैं क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें इसमें आपको ऐसी देखने को मिलती है जो कि हमने एक्सपेक्ट नहीं की थी। हालांकि कुछ अच्छी चीज़ें भी है इस प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग, और इसीलिए यह फ़ोन टॉप सेवन की लिस्ट में डिजर्व करता है। जिसमें सबसे अच्छी बात दोस्तों कि यह फ़ोन आपको मिलता है six point six seven inches की स्क्रीन साइज के साथ में, जहां पे full H D plus display use किया गया है। और डिस्प्ले क्वालिटी मुझे अच्छा लगा, मुझे कहीं पे भी कंप्लेन नहीं आई। इनफैक्ट अगर मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस भी अच्छा था मीडियाटेक के Helio G eighty five chipset के साथ में, और यहाँ पे जो यू आई था वो भी नियरली स्टॉक एंड्रॉयड है, तो वहाँ पे भी मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिले। कैमरे की बात करते हैं तो 48 मेगापिक्सल का आपको कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि मुझे लगता है कि एक डिसेंट कैमरा है, हम इसे बहुत अच्छा कैमरा नहीं कह सकते। अगर हम बात कर रहे हैं बैटरी की तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ में। हालांकि जो बैटरी बैकअप है वो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के हिसाब से नहीं है, थोड़ा सा कम बैटरी बैकअप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जो चार्जिंग टाइम है ये भी थोड़ा सा ज़्यादा है, लगभग तीन घंटे लग जाते हैं इस फ़ोन को zero to hundred percent charge होने में। ये हमने काफ़ी बार टेस्ट भी किया है, इसका बैटरी टेस्ट और चार्जिंग टेस्ट ये हम काफ़ी बार कर चुके हैं, तो अगर आप चाहें तो वो देख सकते हैं। इस फ़ोन का जो डिज़ाइन है वो भी डिसेंट है, लेकिन हाँ अगर मैं बात करता हूँ प्राइस की तो ये अभी कॉस्ट करता है लगभग साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये, जहाँ पर आपको चार जी बी रैम के साथ में चौंसठ जी बी स्टोरेज मिलता है। तो मैं कह सकता हूं कि नो डाउट यह फ़ोन डिजर्व करता है ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइसिंग। कुछ कमियां जरूर हैं लेकिन काफ़ी सारी अच्छी बातें भी हैं, जैसे कि मैंने आपको डिस्प्ले के बारे में बताया था, या फिर अगर मैं बात कर रहा था इस फ़ोन की परफॉर्मेंस के बारे में, स्टॉक एंड्रॉइड के बारे में, तो ये यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं और इसीलिए यह फ़ोन आता है हमारे लिस्ट में नंबर सात पर। दोस्तों नंबर छः पे हमको देखने को मिलता है सैमसंग की तरफ से एक फ़ोन, जिसे आप कह सकते हैं सैमसंग का गैलेक्सी एफ फोर्टी वन।
या फिर M21। जी हाँ, दोनों ही फ़ोन लगभग सेम है, लेकिन हाँ कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है जो कि होता है मेन कैमरे का। 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है M21 में, जबकि 64 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है सैमसंग के गैलेक्सी F41 में। जो बाकी सारी चीज़ें हैं, फिर चाहे हम यहाँ पर बैटरी की बात करते हैं या फिर हम बात करते हैं फ़ोन की डिस्प्ले की, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं फ़ोन की परफॉर्मेंस की, तो वो बिल्कुल सेम है। तो आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप चाहिए या फिर 64 मेगापिक्सल का। हालांकि यहाँ पर कैमरा सैंपल्स में हमें डिफरेंस देखने को मिलता है, जो पिक्चर क्वालिटी है वहाँ पर भी डिफरेंस देखने को मिलता है। प्राइसिंग की बात करता हूँ तो M21 में आपको मिलता है लगभग चौदह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, जबकि F41 मिलता है लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। हालांकि अगर जो ऑफर्स वगैरह आपको देखने को मिलते हैं ऑनलाइन सेल्स में, वहाँ पर ये दोनों ही फ़ोन लगभग हज़ार रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये के डिस्काउंट में भी अवेलेबल होते हैं। तो मुझे लगता है कि इनका प्राइसिंग तेरह हज़ार रुपये और लगभग पंद्रह हज़ार रुपये आपको मिलना चाहिए। अब यहाँ पर अच्छी बात है दोस्तों क्या है कि इस फ़ोन में आपको सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिलता है, तो ये एक अच्छी बात है कि अच्छा डिस्प्ले आपको मिल रहा है। यहाँ पर आपको छः हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि बैटरी बैकअप भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। और हाँ, अगर मैं बात करता हूँ कैमरा की, तो वो भी नो डाउट काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं और इसीलिए दोस्तों ये आता है हमारी लिस्ट में नंबर सिक्स पे। हालांकि अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों परफॉर्मेंस की, तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब ये नहीं है कि परफॉर्मेंस बिल्कुल अच्छा नहीं है, जी नहीं, आपके डेली यूजर्स के टास्क आराम से आप अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है एक्सिनोस का nine six double one chipset. हालांकि अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी गेमिंग करते हैं तो फिर यह फ़ोन आपके लिए नहीं बने हैं, यहाँ पर आपको उस लेवल का परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलेगा और इसीलिए दोस्तों ये नंबर सिक्स पर है। अगर इसका फ़ोन का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता तो शायद ये वन और टू नंबर की पोजीशन को भी डिजर्व कर सकते थे। तो F41 या फिर M21 ये आते हैं हमारे लिस्ट में नंबर सिक्स पर। नंबर पाँच पर दोस्तों आता है Poco X2। हालांकि यह फ़ोन अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है और आप में से कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि वह फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है। तो जी हाँ, ये बिल्कुल सच है कि वो फ़ोन थोड़ा सा पुराना ज़रूर हो चुका है, लेकिन अभी उस फ़ोन का जो प्राइसिंग है वो है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, मतलब under 15000, और कुछ ऑफर्स में तो वो आपको तेरह साढ़े तेरह हज़ार रुपये में भी मिल जाता है। लेकिन दोस्तों अभी भी उस फ़ोन में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये के फ़ोन में देखने को नहीं मिलती हैं। सबसे पहले तो उस फ़ोन का डिस्प्ले, जी हाँ, वहाँ पे आपको मिलता था full H D plus I P S panel जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। उस फ़ोन में जो कैमरा था वो नो डाउट काफ़ी अमेजिंग था। 64 मेगापिक्सल का आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता था सोनी के I M X six eighty six sensor के साथ में, और नो डाउट कमाल का परफॉर्मेंस आपको कैमरे का देखने को मिलता था दोस्तों। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ बैटरी की, तो पैंतालीस सौ एम एच का बैटरी था। हालांकि बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम था, लेकिन जो चार्जिंग स्पीड था वो काफ़ी अच्छा था। 27 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको वहाँ पे देखने को मिल जाता है। फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, कंप्लीट फ़ोन आपको ग्लास बिल्ड के साथ में देखने को मिलता है। तो मुझे लगता है कि अभी भी यह फ़ोन डिजर्व करता है best smartphone की लिस्ट में, और इसीलिए यह हमारी लिस्ट में है नंबर पाँच पर। नंबर चार की तरफ दोस्तों चलते हैं तो यहाँ पर है लेटेस्ट लॉन्च रेडमी की तरफ से। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Redmi Note 10 की। अब यह फ़ोन मेरे पास अवेलेबल नहीं है क्योंकि अभी तक ये सेल में नहीं आया है, हमने इसे परचेस नहीं किया है, लेकिन जो स्पेसिफिकेशन यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है वो नो डाउट अमेजिंग है। तो अब ये हमारी लिस्ट में नंबर चार पे दोस्तों क्यों है, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले तो आपको मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल, और ये पहला फ़ोन है सैमसंग के अलावा जो कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में सुपर एमोलेड पैनल दे रहा है, जो कि मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छी बात है। और मेरा सबसे प्रेफर्ड फीचर जो किसी फ़ोन में होता है वो होता है इस फ़ोन का डिस्प्ले। डिस्प्ले अच्छा होना चाहिए, चाहे फिर जो प्रोसेसर हो या फिर जो बाकी जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा अगर डिसेंट भी होंगी तो चलेगा, लेकिन फ़ोन का डिस्प्ले काफ़ी अच्छा होना चाहिए। ये मैं आपको काफ़ी समय से कह रहा हूँ। वैसे इस फ़ोन का जो प्राइसिंग है वो भी काफ़ी अच्छा है, ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में आपको देखने को मिल जाता है। बाकी कुछ चीज़ों की बात करते हैं तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, तैंतीस वॉट के फास्ट चार्जिंग के साथ में फोर्टी एट मेगापिक्सल का आपको कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। हालांकि जो कैमरा सेंसर है वो सोनी का I M X five eighty two है, जो कि काफ़ी समय पुराना है, लेकिन मुझे लगता है कि ये अच्छा परफॉर्मेंस देगा। टेस्ट करेंगे इसको। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों इस फ़ोन की डिज़ाइन की, तो वो भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो वहाँ पे भी डिसेंट परफॉर्मेंस मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है स्नैपड्रैगन 678 चिपसेट। बहुत ज़्यादा अच्छा चिपसेट तो मैं नहीं कहूँगा, इससे बेटर चिपसेट इस प्राइसिंग में अवेलेबल है, लेकिन हाँ, क्योंकि यहाँ पर हमें डिस्प्ले अच्छा देखने को मिलता है, इसका प्राइसिंग अच्छा है, तो इसलिए मुझे लगता है दोस्तों कि यह फ़ोन डिजर्व करता है नंबर चार की पोजीशन, और आप ज़रूर इस फ़ोन की डील को ग्रैब कर सकते हैं। सोलह तारीख को, सोलह march को इसका फर्स्ट सेल आने वाला है। नंबर तीन पे है दोस्तों Poco M two Pro। जी हाँ, मेरा one of the favourite phone है। इसे मैंने काफ़ी समय तक यूज़ किया है, काफ़ी लंबे समय तक यूज़ किया है, और इस फ़ोन में काफ़ी सारी अच्छी बातें हैं। सबसे पहले तो इस फ़ोन का डिज़ाइन, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस की, तो इस प्राइस के हिसाब से नो डाउट बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलता है। कैमरा आप कह सकते हैं कि डिसेंट है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे तो नहीं है, लेकिन हाँ डिसेंट कैमरा सेटअप आपको यहाँ पे देखने को मिलता है 48 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में। इस फोन का बैटरी आपको मिलता है पाँच हज़ार एम एच का, 33 वॉट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। फोन में डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है, जी हाँ आईपीएस पैनल आपको मिलता है एक फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में, लेकिन जो डिस्प्ले का परफॉर्मेंस है वो मुझे अच्छा देखने को मिला है। वैसे अभी जो इस फोन का प्राइसिंग है वो है लगभग तेरह हज़ार रुपये, लेकिन हाँ काफ़ी सारे डिस्काउंटेड ऑफर आपको यहाँ पर देखने को मिलते रहते हैं इस फोन के ऊपर। तो यह फ़ोन हमें ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये, बारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ईजिली मिल जाता है। तो अगर आप चाहें तो वेट कर सकते हैं उस प्राइसिंग का, लेकिन तेरह हज़ार रुपये मुझे लगता है इस फ़ोन के लिए काफ़ी अच्छा प्राइस है। तो ये हमारे लिस्ट में आता है नंबर तीन पर। नंबर दो पे आते हैं दोस्तों दो फ़ोन्स, जी हाँ Realme 7 और Narzo 20 Pro। जैसे कि मैंने आपको F41 और M21 बताया था ना, तो यहाँ पे भी आपको कुछ गिने चुने डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। वैसे दोनों ही फ़ोन्स लगभग सेम हैं। क्या क्या डिफरेंसेस हैं, क्या क्या अच्छाई हैं। सबसे पहले इन दोनों ही फ़ोन्स में आपको मीडियाटेक का Helio G ninety five chipset देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अमेजिंग परफॉर्मेंस देता है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको मिलता है। डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक आईपीएस पैनल देखने को मिलता है फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में, लेकिन नाइन्टी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो काफ़ी स्मूथ यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको मिलती है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ Realme 7 की बैटरी की, तो पाँच हज़ार एम एच का है थर्टी वाट की चार्जिंग के साथ में। वहीं अगर मैं बात करता हूँ Narzo 20 Pro की, तो यहाँ पे बैटरी पैंतालीस सौ एम एच का है, लेकिन वो आपको मिलता है सिक्सटी फाइव वाट के चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। तो एक तो ये डिफरेंस था। दूसरा दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ कैमरा की, तो Realme 7 में आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है Sony I M X six eighty two sensor के साथ में। वहीं पे Narzo 20 Pro में दिया गया है फोर्टी एट मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप। तो ये दो डिफरेंसेस आपको देखने मिलते हैं इन दोनों ही फोन्स में, बाकी सारी चीज़ें बिल्कुल सेम हैं।
और वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी करती हैं। तो आप अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं दोनों ही फ़ोन में से। दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छे हैं। हमारी लिस्ट में आते हैं नंबर दो पे और अभी जो करंट प्राइसिंग है इन दोनों ही फ़ोन्स का वो है चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। वैसे यहाँ पर भी आपको कुछ डिस्काउंट ऑफर देखने को मिल जाते हैं ऑनलाइन सेल्स में, तो यह फ़ोन भी करीब तेरह, साढ़े तेरह, चौदह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं। काफ़ी बार हमने देखा हुआ है, तो आप इन दोनों फ़ोन की तरफ भी जा सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि Realme 7 दिसंबर जनवरी तक की लिस्ट में नंबर वन पे आता था, लेकिन अब वो थोड़ा सा चेंज हो गया है और अब आ गया है नंबर टू पर। नंबर वन पे आता है दोस्तों एक ऐसा फ़ोन जो कि अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, जी हाँ, जो कि लेटेस्ट लॉन्च है। मैं बात कर रहा हूँ Redmi Note 10 Pro की, जो कि रिसेंटली india में लॉन्च हुआ है। प्राइसिंग आपको मिलता है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और सीधे ही आते ही यहाँ पर हो गया है ये नंबर वन पे। उसका क्या रीज़न है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल जो कि आता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। जी हाँ, पंद्रह सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ऐसा पहले हमें देखने को नहीं मिला था कि सुपर एमोलेड पैनल भी देखने को मिल रहा है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। तो ये इस फ़ोन का सबसे बड़ा की हाईलाइट फीचर है। लेकिन हाँ, अगर मैं बात करता हूँ कुछ दूसरी चीज़ों की, जैसे कि डिज़ाइन की, तो फ़ोन का डिज़ाइन भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। कैमरा सेटअप 64 मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलेगा। हालांकि अभी तक हमने इसको टेस्ट नहीं किया है, लेकिन हाँ, स्पेसिफिकेशन जो आपको देखने को मिलती हैं उसके अकॉर्डिंग मुझे लगता है कि अच्छा परफॉर्मेंस होने वाला है। बैटरी की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ में। और हाँ, यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वहाँ पे भी ये फ़ोन काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है Snapdragon seven thirty two G chipset, जो कि हमने देखा था Poco X3 में, तो वहाँ पे भी परफॉर्मेंस अच्छा था। यहाँ भी हम उम्मीद करते हैं कि परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात, इस फ़ोन का जो प्राइसिंग है वो है सिर्फ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जो कि बैंक ऑफर के साथ में, मतलब आईसीआईसीआई बैंक का ऑफर है, जहां पे आपको एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यह फ़ोन आपको पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइसिंग में मिल जाएगा। सत्रह तारीख को इसका फर्स्ट सेल होने वाला है, तो मुझे लगता है कि यह फ़ोन इस प्राइसिंग में अभी है नंबर वन। आप इस फ़ोन की डील को ग्रैब कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये नंबर वन की पोजीशन को डिजर्व करता है। तो दोस्तों ये थी हमारी लिस्ट, लेकिन यहाँ पर आपको एक बोनस फ़ोन में मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि आता है रियलमी की तरफ से। जी हाँ, और ये है Narzo 30 Pro। इस फ़ोन का जो प्राइसिंग है वो है सत्रह हज़ार रुपये। Narzo 20 Pro का प्राइसिंग था पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे। हालांकि यह फ़ोन इस लिस्ट में नहीं आता है, लेकिन मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि अगर यह फ़ोन आपको डिस्काउंट के बाद में या फिर किसी ऑफर के बाद में पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे मिल जाता है, पंद्रह हज़ार का भी मिल जाता है, साढ़े पंद्रह हज़ार का मिल जाता है, तो यह फ़ोन नंबर वन की पोजीशन को भी डिजर्व करता है। क्योंकि सबसे पहले दोस्तों ये एक फाइव जी फ़ोन है, तो फ्यूचर रेडी फ़ोन है, आपको दो तीन साल फ़ोन चेंज करने की ज़रूरत नहीं होगी। दूसरा, यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है मीडियाटेक के डायमेंसिटी eight hundred you chipset के साथ में, और ये सभी से पावरफुल चिपसेट है जो भी अभी तक हमने बात की है इस, इस लिस्ट में। इसके अलावा कैमरा सेटअप भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। और हाँ, अगर मैं बात करता हूँ इस फ़ोन के डिस्प्ले की, तो वहाँ पे भी आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। हालांकि आईपीएस पैनल है लेकिन स्मूथ डिस्प्ले है।
तो मैं सजेस्ट कर सकता हूँ इस फ़ोन को। लेकिन अगर इस फ़ोन का प्राइसिंग पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये होता है तो, और वो नो डाउट हो भी सकता है क्योंकि जो भी ऑफर आते हैं वहाँ पे आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। तो सत्रह हज़ार का प्राइसिंग है और पंद्रह सौ रुपये डिस्काउंट के बाद साढ़े पंद्रह हज़ार का वैसे भी हो जाएगा, लेकिन वो किसी ऑफर या फिर सेल में ही आपको देखने को मिलेगा। तो ये था मेरा रिकमेंडेशन आपके लिए। तो दोस्तों ये थे टॉप सेवन best smartphone. हालांकि आठ फ़ोन मैंने आपको बता दिए, नौ फ़ोन आपको बता दिए। तो आप क्या सोचते हैं इस लिस्ट के बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप मेरी बात से एग्री करते हैं तो एक लाइक दीजिएगा, नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हम आपकी बात से एग्री करते हैं, और अगर आप नहीं करते हैं तो भी नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा
हमें कुछ रिक्वेस्ट चेंज करने चाहिए थे, वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए दोस्तों, यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।